पिछले वीडियोस में हम लोगों ने chennai शहर को विज़िट किया था और अब हम लोग जा रहे हैं chennai के एडमोर रेलवे स्टेशन से madurai के लिए। chennai शहर से madurai जाने के लिए काफ़ी सारे आपको यातायात के यहाँ पर साधन मिल जाएंगे, जिसमें से ट्रेन मुख्यतः है और आप बस मार्ग से भी जा सकते हैं। पर मैं ट्रेन की जनरल बोगी की भीड़ को चीरते हुए पहुँच जाता हूँ दुर्बई रेलवे स्टेशन। यहाँ पहुँचते ही देखा कि शाम हो चुकी थी और इस शाम की अच्छी बात यह थी कि इस समय जो दुर्बई रेलवे स्टेशन है वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा था, क्योंकि इसको लाइटिंग से इतना अच्छे से सजाया हुआ था कि मानो आज ही दिवाली हो। आप किसी भी नए शहर में घूमने के लिए जाते हैं तो फर्स्ट इंप्रेशन उसका रेलवे स्टेशन और बस स्टैंड ही होता है। यहाँ पर अगर आपको पॉजिटिव वेब मिल जाती है तो ये मानिए कि आपका सफ़र बहुत ही अच्छा होने वाला है। तो वो यहाँ पर मुझे फीलिंग हो चुकी थी। पर अफसोस की बात यह है कि मैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा देर तक नहीं रुक पाऊँगा। मुझे सिर्फ यहाँ पर मीनाक्षी मंदिर जो कि यहाँ का बहुत ज़्यादा फेमस है वो जाके देखना है, वहाँ के दर्शन करने हैं। तो मैं निकल जाता हूँ बाज़ार से होते हुए मीनाक्षी मंदिर की ओर। Madurai में अगर आप स्टे करने का सोच रहे हैं तो आपको यहाँ पर 400 से लेकर 500 रुपये में डबल बेड बेडरूम मिल जाते हैं। मीनाक्षी मंदिर की रेलवे स्टेशन और बस स्टैंड जो कि एक दूसरे के सामने बने हुए हैं, यहाँ से दूरी करीबन एक किलोमीटर की है, तो आप बड़े आराम से पैदल भी जा सकते हैं मीनाक्षी मंदिर की ओर। Madurai शहर जो फेमस है वो अपनी साड़ियों और यहाँ की चाय कॉफ़ी के लिए फेमस है। तो मैं चाय कॉफ़ी तो नहीं लेता हूँ, पर यहाँ के मार्केट से मैं एक किलो कुकिंग ऑयल जो कि कोकोनट ऑयल था वो मैं ले लेता हूँ। और ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी थी यहाँ पर। अगर आप दिल्ली वगैरह में जाएँ तो काफ़ी ज़्यादा महंगा मिलता है, तो ये मैंने ले लिया था। रास्ते में मुझे कुछ फूड ब्लॉगर भी मिले जो कि अपनी वीडियोस को शूट कर रहे थे, तो इनकी स्किल्स को मैं थोड़ी सी सीखने की कोशिश कर रहा था किस तरह से यह काम करते हैं। देखने में पता चला कि इनके पास में शूटिंग गैजेट और कैमरे काफ़ी महंगे होते हैं, यह मेरे तरह गरीब नहीं है। शाम के करीबन साढ़े सात बज चुके हैं और हम लोग आ चुके हैं मीनाक्षी मंदिर के बिल्कुल सामने। रात का समय हो चुका है और अंधेरा काफ़ी ज़्यादा हो चुका है, इस वजह से शायद आपको इस पर बनी हुई जो कलाकृतियाँ हैं वो नहीं दिख पाएंगी।
अच्छे टाइम पे आ गए हैं, अभी ओपन है, साढ़े आठ बजे ख़त्म हो जाएगा।
तो जल्द से जल्द मुझे मंदिर में एंट्री करनी होगी, क्योंकि साढ़े आठ बजे के बाद में मंदिर में एंट्री बंद हो जाती है और साढ़े नौ बजे के बाद में दर्शन नहीं होते हैं। मंदिर के अंदर किसी भी तरह का इलेक्ट्रॉनिक आइटम और कैमरा ले जाना पूर्णतः वर्जित है, इसीलिए मैं अंदर नहीं ले जा सकता। बाहरी काउंटर बने हुए हैं जहां पर आप अपना सामान और कैमरा जमा करवा सकते हैं, तो मैंने जमा करवा दिया था। मीनाक्षी मंदिर में माता पार्वती को मीनाक्षी रूप में और शिव शंकर जी को सुंदरेश्वर रूप में पूजा जाता है। प्रसाद के रूप में यहाँ पर एक लड्डू और सिंदूर दिया जाता है। सिंदूर जो कि स्त्रियों के सुहाग का प्रतीक होता है। तो दर्शन बहुत अच्छे से हो चुके थे, इसीलिए अब देर न करते हुए मैं अपनी लोहा पथगामिनी की मदद से निकल जाता हूँ अपने शहर दिल्ली। समय का अभाव होने की वजह से मैंने यहाँ शहर को बहुत ही कम समय दिया है, पर अगली बार मैं निश्चित रूप से वापस से आऊँगा। और आप लोगों से निवेदन है कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो।